हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका HOME TUITION CHANNEL पे। दोस्तों, आप में से बहुत सारे अभ्यर्थियों को DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की EXAM DATE का इंतजार है दोस्तों, और हम भी आपके साथ लगातार इसी क्रम में बने हुए हैं दोस्तों। तो हमने एक आरटीआई डाली थी थोड़े दिन पहले और उसमें दिल्ली पुलिस से पूछने की कोशिश की थी कि जो EXAM DATE है क्या वो फिक्स हुई है कि नहीं हुई है, और अगर नहीं हुई है तो कौन से महीने में EXAM DATE है वो करवाई जा सकती है। तो दिल्ली पुलिस ने आज इस रिप्लाई, जो आरटीआई हमने डाली थी उसका रिप्लाई आज आया है 26/11/2020। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है। और बहुत सारे यूट्यूबर इसी नोटिस को फोकस में रख के वीडियो बनाएंगे और अपनी तरफ से कुछ ना कुछ वो डेट दे देंगे दोस्तों। लेकिन मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा कि दिल्ली पुलिस ने जो आरटीआई में रिप्लाई दिया है उसमें यही कहा है कि अभी तक DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की कोई भी EXAM DATE के बारे में मतलब अभी कोई फिक्स इसको नहीं किया गया है और ना ही अभी कोई पॉसिबिलिटी नजर आती है एग्जाम को कंडक्ट करवाने की। यानी DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL के बारे में यहां पे जो खबर निकल के आती है वो ये है कि अभी इसकी EXAM DATE है वो फिक्स नहीं है और कब होगी ये अभी पता नहीं है दोस्तों। लेकिन आप इस बात को समझ सकते हैं कि जैसे कोविड नाइन्टीन चला हुआ है तो ऐसे में मार्च से पहले DELHI POLICE HEAD CONSTABLE का जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाना संभव नहीं है दोस्तों। आपको पता है कि दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम ही बहुत ही कठिनाई से कंडक्ट हो पाएगा, तो ऐसे में HEAD CONSTABLE MINISTERIAL अन्य जो एग्जाम है वो एक साथ नहीं हो सकते, ठीक है। और इस आरटीआई के रिप्लाई में भी यही कहा है कि अभी तक तो EXAM DATE फिक्स नहीं है और जब भी EXAM DATE फिक्स होगी उस साइट पर दे दी जाएगी। इन्होंने कोई लेटर बताया है उसमें इसका रिप्लाई भी दिया इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ पे जो अपडेट है वो यही है कि आपका जो एग्जाम है DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का वो मार्च से पहले नहीं है, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए, लगातार बने रहें हमारे साथ, और जो भी अपडेट होगी हम आपको सबसे पहले आपको बताएंगे दोस्तों, ठीक है। और एक और चीज हम बता रहे हैं दोस्तों कि जो भी बच्चे DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL की और सीएचएसएल 2020 आपको बताया उसका एग्जाम अप्रैल में होने वाला है और लगभग मार्च के लास्ट में अप्रैल महीने में ही DELHI POLICE HEAD CONSTABLE MINISTERIAL का भी एग्जाम होने वाला है। तो हम पाँच नवंबर से, सॉरी पाँच दिसंबर से एक पेड कोर्स लेके आ रहे हैं जो कि मैथ और रीजनिंग दोनों का रहेगा, ठीक है। और ये जो कोर्स है ये पूरे चार महीने करेगा, बिल्कुल डिटेल से मैथ और रीजनिंग आपकी उंगलियों पर रहेंगी दोस्तों, ठीक है। अगर आपने इस बैच को ज्वाइन किया तो बिल्कुल बेसिक से बिल्कुल आराम से हम आपको मैथ और रीजनिंग दोनों सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, ठीक है। तो पांच नवंबर से बैच आ रहा है, ठीक है। फीस है वो हम आपको बाद में बता देंगे, जब बैच लॉन्च होगा तभी हम आपको बता देंगे। कोर्स की ड्यूरेशन चार महीने रहेगी, ठीक है, और बहुत ही शानदार तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा, ठीक है।
तो अपडेट यही है कि आपका एग्जाम अभी तो फिक्स है ही नहीं, EXAM DATE ही फिक्स नहीं है अभी तो, ठीक है। लेकिन आप ये मान के चलिए कि मार्च से पहले एग्जाम पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन और बहुत सारे कारण अन्य हैं, ठीक है। तो इस ऐसे में एग्जाम कंडक्ट करवाना संभव नहीं है। आप अपनी तैयारी में कंटिन्यू रहिए और लगातार पढ़ते रहिए, ताकि जब भी एग्जाम हो आपका परफॉर्मेंस अच्छा ही निकल के आए दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपको Video पसंद आए तो Video को लाइक करें, SHARE करें और चैनल को SUBSCRIBE करें। धन्यवाद।